त हई ढोढ़ी त खाली नमूना बा, एकरा नीचे गहिर कई गुना।
जो कि खेसारी लाल के बेटी के ऊपर एक कोई सिंह हैं, आप तो अच्छे तरीके से नाम जानते होंगे, उनके बेटी के ऊपर गाना गाए हैं, तो उनके बारे में आप क्या कहिएगा?
जी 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 मैं ये
कि यहाँ ढोड़ी के नीचे शहर लुधियाना, ढोड़ी मुदले माटी से, उसके बाद से ढोड़ी में बियर डाल के, इन सब हाँ,
वो वो मेरा मा- मेरा हाँ। के नीचे गहिर कई गुना बा। ढोढ़ी के नीचे क्या होता है? ये नहीं होता है।
ये तो सबको मालूम है कि थोड़ा सा जीन्स ढीला कर, हाँ तनी सा जीन्स ढीला कर, तो इसका मतलब सही है तनी सा जीन्स ढीला कर तो गोरिया हो रस लीला कर, इसका मतलब क्या हुआ?
तनी से जीन से ढीला करा। जी जी। रसलीला का मतलब देखो वो तो मेरे गुरु जी
के लिए बोल दी हो कि हम पवन सिंह को नहीं जानते, जबकि वो पवन सिंह के गाने पे ही पहले से रील बना चुकी है ऑलरेडी।
शायद हो भी सकते हैं।
खेसारी लाल जी ने एक मीडिया के पास एक बोला था कि पवन जी जो है उनके पिता समान है, और उसी समय ठीक कुछ दिन ही पहले पवन सिंह जी ने बोला था कि बाप बाप होता है।
पवन भैया की तो बात ही निराली है, मैं उनका बहुत ही बड़ा फैन हूँ, बहुत ही बड़ा फैन हूँ।
अच्छा, उनका फैन है। अच्छा, खेसारी लाल का फैन है कि नहीं है?
देखिए ये तो नहीं है,
गाना शुरुआत इन्हीं से हुआ, तो हुआ है या नहीं हुआ?
हुआ है नहीं, हुआ है, हुआ है, मैं मानता हूँ इस बात को, हुआ है। लेकिन
अच्छा एक चीज बताइए। जय हिंद, आप देख रहे हैं फर्स्ट हिंदुस्तान न्यूज चैनल और मैं हूं प्रवीण गुप्ता। अभी मैं पहुंचा हूं सिवान जिले के एक गांव में, और जिस गांव का नाम आपको मतलब कि समझिए तो बहुत ही अच्छा तरीका से मालूम होगा। हम पहुंचे हैं यहाँ पर गुड्डू रंगीला जी के घर पे, और गुड्डू रंगीला जी के घर पे पहुंचने के बाद अभी हमारे साथ हमारे साथ अभी जुड़े हुए हैं लक्की मासूम जी, जो कि भोजपुरी में बहुत ही अच्छा अच्छा गाना भी गाए हैं, प्लस में कुछ ऐसा भी गाना गाए हैं जिससे बहुत ही विवाद भी चला है और वो आपने गाना सुना भी होगा। चलिए इनसे जानने की कोशिश करते हैं उस गाना के विषय में और इनके लाइफ के बारे में। तो सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे न्यूज़ चैनल पर। सर अपना थोड़ा पूरा परिचय दे दीजिए दर्शकों को।
सबसे पहले तो फर्स्ट हिंदुस्तान को नमस्कार प्रणाम, जितने भी देखने वाले दर्शक हैं और सबको प्यार भरा नमस्कार कहूँगा।
अच्छा एक चीज़ बताइए, आपने जो गाना गाया था, लोग बोलते हैं कि अश्लीलता बंद करो, अश्लीलता बंद करो, उसके पीछे बहुत लोग चिल्लाते हैं। आपने भी तो गाना गाया था कि ढोड़ी के नीचे, मतलब कुछ पूरा एक बार आप आप सुना दीजिए अपने हिसाब से।
देखिए अब मैं बता रहा हूँ आपको, गाना ऐसे था। हम्म, आइल बानी नाच देखे बैठल बानी सीढ़ी प, आइल बानी नाच देखे बैठल बानी सीढ़ी प, सबके नजर एने ओने हमर तोहर ढोढ़ी प। तो लड़की कहती है कि हई ढोढ़ी त हई ढोढ़ी त हई ढोढ़ी त खाली नमूना बा, एकरा नीचे गहिर कई गुना बा। देखिए गाना खराब नहीं होता है, बशर्ते सोच सोच की फर्क होती है।
अच्छा नहीं नहीं, आप आप किसी से अगर बोलते हैं आप कि ढोड़ी के नीचे कई गुना बा गहरा, तो ये सब लोग गलत मेंटेलिटी आपके अंदर नहीं आ रहा है?
जी। गलत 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 तो आदमी जैसे देखिए, अब मान लीजिए कि आप एक लड़का एक लड़की जा रही है, तो आप किस नज़रिए से उसको देख रहे हैं? बहन है, माँ है, बेटी है, जो नज़रिया आप देखोगे वही आपको सोच में रखेगा।
नहीं नहीं नहीं, वो वो बात आपकी सही है, वो बात अलग हो गई ट्रैक की, हम गाने के बोल रहे हैं। गाना जो है वो <laughs> मतलब कि उसमें आपने क्या एग्जाम्पल्स कुछ तो आपने अपने बचने के लिए सेट किया होगा।
बचने के लिए नहीं, मेरा गाना ही बहुत अच्छा है, ये गाना बहुत अच्छा है।
हाँ, क्या सेट किया है बता दीजिए। गाना ही
देखिए अ, कह कह रही है कि ढोड़ी के नीचे गहिर के गुना बा, ढोड़ी के नीचे क्या होता है? ये नहीं होता है।
ये तो सबको मालूम है।
आप आप क्या मालूम है आपको, आप बताइए।
नहीं, जो गाना के आप हिसाब से कहना चाहते हो दर्शकों को बखूबी मालूम है।
देखिए गाना देखिए, ये गर्भ होता है, ढोड़ी के नीचे ओदर होता है, जो गर्भ होता है औरत का, तो उसको उसका कोई गहराई नहीं है। कोई माँ एक बच्चा पैदा करती है, कोई दो बच्चा पैदा करती है, कोई दस बच्चा पैदा करती है, तो उसका कोई लिमिट नहीं है। तो उसको बताया गया है इस गाने में। ये तो एंटरटेनमेंट कराने के लिए हम लोग करते हैं, एंजॉय करने के लिए, लेकिन इसका शब्द यही है कि गर्भ को बोला गया है इसमें कि इसका कोई वो नहीं है।
अच्छा।
ये
अच्छा, अभी फ़िलहाल में एक विवाद चल रहा है जो कि खेसारी लाल के बेटी के ऊपर एक कोई सिंह हैं, आप तो अच्छे तरीके से नाम जानते होंगे, उनके बेटी के ऊपर गाना गाए हैं, तो उनके बारे में आप क्या कहिएगा?
जी। जी, जी, जी। जी, मैं ये बोलूँगा कि ये किसी के जाति विवादित तो नहीं करना चाहिए और किसी की माँ बहन बेटी अपनी माँ बहन बेटी को मानना चाहिए, तो ये गलत है। जहाँ भी देखिए गलत है। वो जहाँ देखिए किसी को बदनाम करके अपना नाम नहीं कमा सकते हैं आप। अच्छे जी देखिए अच्छा काम करेंगे अच्छा नाम होगा और लाइफ टाइम लाइफ टाइम तक भी चलेंगे। लेकिन ये नहीं है कि हम किसी को नाम लेकर दो शब्द गाकर, गंदा गाना गाकर किसी को वो कर दें, किसी को माँ बहन बेटी को वो करें, गलत बात है ये।
अच्छा, एक बताइए, तो एक गलत चीज़ आप बोलते हैं, लड़का जो गाया है वो गलत गाया है, तो फिर उसके पहले खेसारी लाल यादव ने गाया था नीलुआ तोरा पिलुआ पड़ी।
जी, गलत गाया है। जी, वो भी गलत है, वो भी गलत है। मैं क्या बोला, किसी की माँ बहन बेटी अपनी ही समझनी चाहिए। देखिए जब उन अ, खेसारी जी ने दूसरे पे गाया, जब उन पे आया तो समझ में आया ना, तो ये नहीं करना चाहिए। मेरा गाना कोई सा भी उठा के देखिए, ना जाति पे होगा ना किसी का नाम होगा। मेरा गाना बहुत अच्छे अच्छे गाने हैं, मेरे गाने ऐसे ऐसे हैं कि
अच्छा, कुछ गाने का टाइटल बताइए आप अपना थोड़ा।
कौन सा?
अपने अपने से कोई भी जो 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 गाना गाए हैं आप।
देखिए हमारा गाना एक आ, माँ के ऊपर गाया था कि जैसे पति पत्नी रहते हैं, उनका पेट में गर्भ में बच्चा होता है छः महीने का, तो
नहीं, दूसरा कुछ गाना थोड़ा दूसरा टाइटल बताते जाइए, मतलब नहीं टाइटल, गाने का टाइटल बताइए।
तो एक गाना था कि हर के करह सहारे जियम, की करह सहारे जियम, कुछ ना बतैलू।
ए माई जन्म ही देते मर गईलू, ए माई जन्म ही देते मर गईलू।
अच्छा, ये गाना तो चलिए बहुत अच्छा है, हमें सुनने में अच्छा लगा, इसके लिए आपको बहुत बहुत बधाई।
जी।
लेकिन आप एक चीज़ और बताइए, आप अभी गुड्डू रंगीला जी के साथ में हैं और सारे भोजपुरी के जो भी गायक हैं या गायिका हैं, सब लोग इन पे आरोप लगाते हैं कि भोजपुरी में अश्लील यही लाए और आप उनके साथ घूम रहे हैं, तो उनके साथ आप क्यों आए और कब आए?
जी। जी। देखिए मैं क्या बोला, ये इंटरटेनमेंट करते हैं और गन मैं क्या बोला, देखिए हरा कपड़ा महावीर जी का झंडा नहीं होता है, हरा कपड़ा महावीर जी का झंडा नहीं होता है, पातर लकड़ी पुलिस का डंडा नहीं होता है। जो बात जो गाना समझ में आ जाए वो गंदा नहीं होता है। ये मेरा कहना है कि कितना भी अपना देखिए मैं क्या बोला आपको कि एक औरत और आदमी जा रहा है तो आप क्या सोच रहे हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है।
अच्छा, ए, एक चीज़ बताइए, अब जैसे कि भोजपुरी में कहा गया है कि गंदा गाना शुरुआत इन्हीं से हुआ, तो हुआ है या नहीं हुआ है?
हुआ है। नहीं हुआ है, हुआ है, मैं मानता हूँ इस बात को, हुआ है, लेकिन दो अर्थी गाना होता है।
अच्छा, एक चीज़ बताइए, जब आप नहीं नहीं एक चीज़ बताइए, आपने कहा है कि जब शुरुआत हुआ है फिर भी आप इनके साथ हैं, तो यानी कि आप गलत के साथ हैं?
नहीं, गलत के साथ नहीं है। देखिए दो अर्थी गाना होता है, भोजपुरी में दो अर्थी गाना होता है और आदमी कुछ भी समझ लेता है, लेकिन दो अर्थी तो होता ही है। मैं मानता हूँ इस बात को, दो अर्थी है।
एक जो दर्शकों को दिखाया जाता है, समझाया जाता है, और एक जो मीडिया के सामने आकर सफाई दिया जाता है।
समझाया जाता है, सफाई दिया जाता है। दो दो अर्थ, हाँ, दो अर्थ, दो अर्थी होता है।
तो जैसे कि आपने भी सफाई दिया था।
इंटरटेनमेंट करनी करना पड़ेगा। अब मान लीजिए कि आपके घर में शादी है, शादी है तो हनुमान चालीसा तो, चालीसा तो बजाएंगे नहीं, शुरू में बजता है, उस पर आप डांस कर लेंगे?
नहीं, शुरू में बजता है,
नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, नहीं कर, कहीं नहीं बजेगा।
ये क्यों नहीं करेंगे?
अगर किसी भी बारात में बजाइए चाहे कहीं भी बजाइए तो वो हनुमान चालीसा नहीं बजाएगा, ना कोई सुनेगा ना कोई बजाएगा, ना कोई उस पर डांस करेगा। बजेगा तो इंटरटेन करने के लिए आदमी आर्केस्ट्रा ले जाता है, प्रोग्राम करवाता है। अभी मेरा गोरखपुर में प्रोग्राम है, अ, हम दिल्ली से चल के आए हैं।
नहीं, अगर आप बोल रहे हैं कि इंटरटेनमेंट के लिए तो बहुत सारा साधन है, बहुत सारा दूसरा भी तो गाना है जो कि बहुत मतलब लोग अच्छा पसंद करें, जैसे विवाद नहीं हो रहा। हाल ही में अभी गाना आया हुआ है, पवन सिंह का भी आया था लाल घाघरा, इस पे विवाद नहीं हुआ था।
हम्म, नहीं हुआ था।
गाना आपको कैसा लगा?
पवन भैया की तो बात ही निराली है, मैं उनका बहुत ही बड़ा फैन हूँ, बहुत ही बड़ा फैन हूँ।
अच्छा, उनका फैन है। अच्छा, खेसारी लाल का फैन है कि नहीं है?
देखिए ये तो नहीं कहेंगे, लेकिन सुनते सबको हैं, लेकिन मैं मानता हूँ दिल से तो पवन भैया मेरे लिए बेस्ट ऑफ लक हैं।
<laughs> अच्छा, खेसारी लाल जी आपके लिए बेस्ट ऑफ नहीं है?
नहीं, वो मैं नहीं कहूँगा कि ये मैं नहीं, मतलब सुनता भी हूँ, सुनता हूँ।
अच्छा, भोजपुरी इंडस्ट्री में सबसे बड़ा सुपरस्टार?
Diamond star.
डायमंड स्टार कौन?
गुड्डू रंगीला जी हमारे गुरुजी हैं। वो उन
अच्छा, आपके गुरु हैं तभी आप उनके साथ आए हैं। तो तो कहा जाता है कि जैसा बीज रहेगा वैसा ही फसल आएगा।
हाँ, मेरे गुरु हैं। नहीं, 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 ये ज़रूरी नहीं है कि जो
ऐसे नहीं, अब गेहूं बोएंगे तो गेहूं ही आएगा ना, धान थोड़ा ना आएगा।
मेरी बात सुनिए, मेरी बात जो मतलब अगर कोई किसान का लड़का है तो हल चला रहा है तो ज़रूरी नहीं कि वो हल ही चलाएगा, वो डॉक्टर भी बन सकता है और और पुलिस भी बन सकता है, मिलिट्री में भी जा सकता है।
लेकिन किसान का लड़का है, डॉक्टर बने, मिलिट्री बने, लेकिन उसके अंदर एक किसान की अंदर जो गुण होते हैं वो रहेगी।
छवि रहेगी, रहेगी, रहेगी मैं मानता हूँ।
तो जब छवि रहेगी तो आप भी तो गुड्डू रंगीला जी के साथ रहे, आपके ऊपर भी तो छवि है।
छवि है, मैं मैं मना का थोड़ी ना कर रहा हूँ, मैं तो बोल तो रहा हूँ कि जितने भी मेरे को देखने वाले हैं, चाहने वाले हैं, अच्छा गाना अगर स, स, अच्छा गाना सुनने के लिए पब्लिक चाहेगी तो कोई सिंगर गलत गंदा नहीं गाएगा।
अच्छा, अ, कुछ ही दिन पहले मतलब कि, अ, शुरुआत जब एक किए भोजपुरी गाना तो लोगों ने उस समय विवाद नहीं किया, लेकिन अभी चल के देखिए जैसे कि पहले जो गाना था कि जैसे कि, अ, ढोड़ी के नीचे शहर लुधियाना, ढोड़ी मुदले माटी से, उसके बाद से ढोड़ी में बियर डाल के, इन सब पे सारे लोग चुप रहे, लेकिन ढोड़ी छील दिया इस पे भी चुप रहे, ढोड़ी चाट दिया तब विवाद क्या है?
जी। वो वो मेरा हाँ, मेरा हाँ। जी। देखिए ये ढोड़ी का
मतलब भोजपुरी चोली ढोड़ी तक ही अटका रहेगा, उससे आगे नहीं बढ़ेगा।
ज, वो देखिए इंटरटेन करवाते हैं। मैं क्या बोला आपको कि इंटरटेन करवाते हैं कि पब्लिक को थोड़ा अच्छा लगे, मनोरंजन के लिए करते हैं।
अच्छा, आपको ऐसा नहीं लगता है कि भोजपुरी इंडस्ट्री मतलब कि कुछ अलग ट्रैक पर जा रही है? क्योंकि जो सिनेमा होता है ना, सिनेमा एक आईना होता है, पब्लिक को दिखाने का एक आईना होता है, और जब आप मानते हैं इंटरटेनमेंट में गंदा है तो आईना भी तो गंदा हो जाएगा, तो आईना गंदा देख करके क्या गंदा सोच नहीं बढ़ेगा उन लोगों का जो लोग देख रहे
जी। जी, जी। ये सोच सोच ब- बढ़ेगा, लेकिन देखिए अगर आप नहीं सुनेंगे तो अगर मान लीजिए कि हम अ, कोई सामान बेच रहे हैं, अगर वो ख़राब है, आदमी को लग रहा है कि ख़राब है, तो वो आदमी नहीं लेगा तो हम बेचेगा ही नहीं कोई,
हैं? नहीं, नहीं, वो बात सही है। एक, एक हमारा भी सवाल, मान लीजिए आपको हम एक कमरे में बंद कर दें और आपको हम मांसाहारी ही भोजन दें, तो आप शाकाहारी का उम्मीद कर सकते हैं?
बेचेगा ही नहीं कोई। जी। जी।
आपको तो मजबूरन वही खाना पड़ेगा।
मजबूरन वही खाना पड़ेगा।
तो अब मजबूरन सुनना पड़ रहा है, आप लोग नहीं दे रहे अच्छे अच्छे गाने।
देखिए नहीं, हम लोग देते हैं तो हैं। मैं आपको अभी सुनाया कि
भक्ति के अलावा कोई और भोजपुरी गाना जो आपको अच्छा लगे आपने जो गाया हो?
अभी मेरा अब अभी मेरा एक यूपी ब्रांड आया है, अ, मेरा एक ए सी सी एल फिल्म्स मेरा चैनल है, आप लोग उस पर जाइए और उस चैनल को सब्सक्राइब लाइक प्यार दुलार अपना दीजिए और बहुत ही बढ़िया उस
अच्छा, एक, एक, एक गाना था गुड्डू रंगीला जी का कि थोड़ा सा जीन्स ढीला कर, हाँ तनी सा जीन्स ढीला कर, तो इसका मतलब क्या है?
जी। तनी से जीन्स ढीला करा। जी।
आप भी थोड़ा सफाई दे ही दीजिए।
देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ कि ये उसमें तनी से जीन्स ढीला करने के लिए बोला गया है, तनी से जीन्स ढीला करा, तो उसका मतलब वो लड़की जो थी ना, बहुत ही टाइट पहन रखी थी जीन्स को, जैसे आप पहन रखे हैं।
अच्छा चलिए, वो नहीं नहीं वो बात सही है, तनी सा जींस ढीला करा तो गोरिया हो रस लीला करा, इसका मतलब क्या हुआ?
जी। रसलीला का मतलब देखो, वो तो मेरे गुरुजी बताएंगे कि उसका मतलब क्या होता है, लेकिन तनी से जीन्स ढीला करा का मतलब ये है कि ज़्यादा टाइट पहनेंगे।
मतलब ज, जो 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 मतलब कि फंसने वाली पॉइंट है गुरुजी, और जो सही पॉइंट है वो आप।
नहीं नहीं, वो तो मेरे गुरुजी बताएंगे कि वो जीन्स ढीला करा, रसलीला का मतलब क्या होता है। वो तनी से जीन्स ढीला करो मतलब थोड़ा सा जीन्स ढीला करो तो कि थोड़ा सा हवा बिहार लगे, तो उसके लिए।
अच्छा, मतलब कि बात को पलटने की फुल कोशिश।
नहीं, देखिए कोशिश नहीं है, आपको क्या पता है, ये इंटरटेन करवाते हैं हम लोग, ये मनोरंजन के लिए हम लोग करते हैं।
<laughs> हाँ।
और अच्छा भी गाना है तो अच्छा गाना का क्यों नहीं आप लोग, आप अच्छे गाना तो हमारा अभी।
कैसे नहीं, हम अच्छे गाने को और अच्छे कलाकार को भी सपोर्ट करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आज तक फर्स्ट टाइम, पहली बार आपका हम इंटरव्यू ले रहे हैं किसी भोजपुरी कलाकार का, पहला चीज़।
जी जी, धन्यवाद।
और और दूसरा चीज़ कि हम अश्लीलता का विरोध कम करते हैं, सलीलता का सपोर्ट ज़्यादा करते हैं।
जी।
और सपोर्ट करने के चक्कर में हमने एक वीडियो भी बनाया था निशा तिवारी का।
जी।
निशा तिवारी का वीडियो बनाया था, बहुत ही अच्छी डांसर है और लहंगे में डांस करती है, शॉर्ट ड्रेसेस में डांस नहीं करती है।
जी।
उसको सपोर्ट करने के लिए हमने किसी का आज तक विरोध नहीं किया, इसलिए आपका विरोध नहीं करें, आपका सपोर्ट ही कर रहे हैं।
जी।
लेकिन आप एक और सवाल का जवाब दीजिए। लोग कहते हैं कि शुरुआत गुड्डू रंगीला जी से ही हुई, और देख आप नहीं देख रहे हैं कि राधे श्याम रसिया जो गाते थे, आज जाकर के देखिए कोन्हुआ में पर बहुत अच्छा टेम्पो चला रहे हैं, तो कुछ इनका भी हालत वैसे ही हो जाएगा क्या?
जी। हम्म। नहीं, ये देखिए, अपनी अपनी छवि होती है, अपनी अपनी छवि होती है, अपनी अपनी लाइफ होती है, कौन कैसा जीना चाहता है, कैसा जीना पसंद करता है, वो उन पे डिपेंड करता है। अब हम कैसे जिएंगे, कैसे आगे क्या होगा, देखिए पहले तो हम कैसे रहते थे, अब धीरे धीरे जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है, धीरे धीरे प्रगति बढ़ती जा रही है, तो उसी हिसाब से आदमी काम करता है।
अच्छा, ऐसा नहीं लगता है गंदा गाना गाना गा करके ज़्यादा दिन तक हाईलाइट नहीं हुआ जा सकता?
नहीं हो सकते हैं, नहीं हो सकते हैं। दो चार छः महीना, साल भर, दो साल, इससे ज़्यादा नहीं।
इस बात पे हमारे रिपोर्टर पंकज जी के साथ में वो राधे श्याम रसिया जी ने बोला भी था कि जो गंदा गाना गा रहे हैं दो महीना चलेगा, उसके बाद फिर ठेला पे केला बेचेगा, तो क्या बात सही बात है?
ज़रूरी, सही बात है ये।
तो गंदा गाना तो गुड्डू रंगीला जी भी गाए थे, तो क्या वो भी ठेला पे केला बेचे थे?
ज़रूरी नहीं है, मैं आपको क्या बोला कि देखिए, जबकि देखिए नब्बे के दशक को इनको बहुत प्यार दिए, बहुत सारा प्यार देते, इनका ही बजता ही था, उस समय कोई नहीं था, एक राय रसिया जी थे और गुड्डू रंगीला जी थे। तो अब सदाबहार कोई नहीं रहता, अमर कोई नहीं बनकर आया है, सबको एक ना एक दिन जाना है। तो एक दूसरा आता है, तीसरा जाता है, दूसरा आता है, चौथा जाता है, ऐसे होता है।
अच्छा, पवन जी का आप बहुत अच्छा सपोर्ट करते हैं, तो उन्होंने भी बहुत ही ग- मतलब गाना गाया है, तो उसमें ढूंढी में बियर डाल के,
जी। जी। मैं क्या आपको बोला, मैंने बोला इंटरटेन करवाते हैं, आदमी को मनोरंजन करवाते हैं।
मतलब कि मनोरंजन के लिए कुछ भी बोल दिया जाए।
देख कुछ भी नहीं, कुछ भी इसमें क्या बोल- अ, हो तुहरा गोहिरी ढोढ़ी में बियर डाल दी का, ये है ना। तो इसमें इतना कोई वो नहीं है, लेकिन इंटरटेन के लिए करते हैं, मजे के लिए। आप अ, लीड में सुनो, जरूरी नहीं है बाहर, बाहर बजाओ।
नहीं, अच्छा।
कान
नहीं, क्यों क्यों लीड में सुने?
तो आप हनुमान चालीसा भी बजा सकते हैं ना।
हनुमान चालीसा बजा सकते हैं, लेकिन लीड में गाना क्यों सुने? इसका मतलब गंदा है।
नहीं, आपको अगर पसंद नहीं आया तो बता रहा हूँ मैं, ये नहीं कह रहा हूँ गंदा गाना है, आपको नहीं पसंद आए तब बता रहा हूँ, नहीं पत हाँ।
आप एक तरीके देखिए, नहीं पसंद है तब। अच्छा, एक एक सवाल और बताइए।
और अ, नहीं पसंद होगा तो क्यों सुनेंगे आप, उसको क्लिक ही नहीं करेंगे।
अच्छा ऐसा, अच्छा एक बात बताइए, ऐसा आपको नहीं लग रहा है कि भोजपुरी इंडस्ट्री में अब जो बड़े बड़े स्तर के कलाकार हैं, जैसे खेसारी लाल जी, पवन जी, तो इस और ये सब मतलब कि थोड़े थोड़े अब अच्छे लेवल के गाने गाना स्टार्ट कर चुके हैं शायद।
जी। ज, जैसे देखिए, जैसे जड़ होगा ना वैसे पत्ता भी होता है। तो अगर जड़ मजबूत है तो पत्ता भी मजबूत होगा। तो जब आगे वाले हमारे जो गुरु हैं, हमारे बड़े भैया हैं, जो हमारे अ, क्या बोलते हैं उसको, हमारे गार्जियन स्वरूप हैं, वही गलत नहीं करेंगे तो छोटा आदमी कैसे करेगा गलत? मानते हैं ना बात को। जब हम अपने हमारे पापा जी बढ़िया काम किए हैं तो हम भी बढ़िया ही काम करेंगे। ज़रूरी नहीं है कि हमारे पापा जी वो अच्छा काम किए तो हम गलत काम करेंगे, ये नहीं होता है। लेकिन जब जड़ मजबूत होता है ना तो पत्ता भी जरूर मजबूत।
अच्छा, अब खेसारी लाल जी ने एक मीडिया के पास एक बोला था कि पवन जी जो है उनके पिता समान हैं, और उसी समय ठीक कुछ दिन ही पहले पवन सिंह जी ने बोला था कि बाप बाप होता है, तो ये थोड़ा सा पवन सिंह के अंदर घमंड नहीं है?
ये घमंड क्या, इसके लिए इसके बारे में मैं कुछ नहीं बोल सकता, और वो तो उनकी मैटर है। देखिए कलाकार भाई भाई होता है। देखिए हर घर में दो चार बर्तन होते हैं, अगर दो चार बर्तन को पास में लाइएगा ना तो ज़रूर बजेंगे। तो ये तो थोड़ा बहुत होता ही रहता है, रोक झोंक होता ही है, हर घर में होता है, हमारे घर में भी होता है, आपके घर में भी होता है, सभी समाज के घर में होता है, रोक झोंक होता ही है। और भाई भाई की कहाँ नहीं लड़ाई होता है, आप बताइए ना।
अच्छा एक बात बताइए, अभी आप मतलब दिल्ली प्रॉपरली आप दिल्ली रहते हैं, रहने वाले आप बलिया के हैं, लेकिन आप अभी सिवान बिहार में क्या करना है?
जी। जी। जी, हमारा बताया ना आपको कि आज हम लोग आए हैं, और मैं और मेरे डायमंड स्टार गुरुजी, और कल हमारा प्रोग्राम है गोरखपुर में। कल गोरखपुर में प्रोग्राम है, परसों के लिए फिर बलिया हम जाएंगे, उसके बाद दिल्ली जाएंगे।
दिल्ली। अच्छा ये बताइए, डायमंड स्टार आप किसे मानते हैं, इन गुड्डू रंगीला जी को या पवन सिंह जी को?
देखिए डायमंड स्टार तो एक ही है, गुड्डू रंगीला जी एक ही है डायमंड स्टार।
कौन?
ना डायमंड स्टार कहीं लगा है ना किसी पे लगेगा।
मतलब पवन सिंह डायमंड स्टार नहीं है?
डायमंड स्टार नहीं है, वो पावर स्टार हैं, वो पावर स्टार हैं।
अच्छा, पावर स्टार है। अच्छा, और खेसारी लाल जी कौन स्टार हैं?
वो, वो उनको तो बोला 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 बोलते ही हैं कि अ, क्या बोलते हैं उनको, अ, ध्यान से आ रहा है,
मतलब आप नहीं जानते?
जानता हूँ, अ, जानता, क्या बात कर रहे हो, जानता हूँ, अच्छी तरह से जानता हूँ।
अच्छा, एक सौम्या पखरेल जो कि मतलब नेपाल के रहने वाली, वो डायरेक्टली बोले थे हम पवन सिंह को नहीं जानते।
जी। देखिए मैं क्या बताऊँ उन लोगों के बारे देखिए ऐसे किसी को नहीं बोलना चाहिए।
अच्छा, उनके बारे में क्या कहिएगा?
अगर आप मान लो कि उस पर रील बना रहे हो, उन्हीं के गाने पे रील बना, पहले रील बनाए हो उसके बाद कह रहे हो नहीं जानती हैं, तो ये शायद किसी के दबाव या शायद किसी का वो या शायद किसी अपना एटीट्यूड।
ऐसा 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 अच्छा, अपना एटीट्यूड।
हाँ।
अच्छा, ऐसा ना लगे कि खेसारी लाल जी ने कहलवाया हो या वो अपने मन से फैन अपना मतलब कि अपने आप को चमकाने के लिए बोल दी हो कि हम पवन सिंह को नहीं जानते, जबकि वो पवन सिंह के गाने पे ही पहले से रील बना चुकी है ऑलरेडी।
अब ये शायद हो भी सकता है, हो भी सकता है ना, मैं कुछ नहीं कह सकता। हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। शायद हम जैसे कोई भी गाना होता है, पॉपुलर हुआ गाना, हम उस पर रील बना रहे हैं और नहीं जानते हैं, ऐसा तो नहीं होगा कि हम उस उसको जानेंगे नहीं, जानेंगे जब ही रील बनाएंगे। चाहे वो पता तो होगा ही, पता भी नहीं चला, वही, हाँ वही बात हो गया।
मतलब कि हम खाना क्या खाए हैं, खाने के खा भी ले और पता भी ना चले, वही बात।
लेकिन ये तो गलत है।
अच्छा, भोजपुरी में सुपरस्टार मतलब कि खेसारी जी और पवन जी में किसको मानते हैं?
भैया मेरे तो उनकी बात ही निराली है।
हम वो नहीं पूछे, एक शब्द में जवाब चाहिए, खेसारी लाल जी या पवन सिंह जी, कौन सुपरस्टार भोजपुरी में?
पावर स्टार पवन सिंह भैया।
और क्या खेसारी लाल जी नहीं है?
वो भी है, मैं क्या वो अपने जगह पे है, खेसारी भैया अपने जगह पे हैं, रंगीला गुड्डू रंगीला जी अपने जगह पे हैं, राधेश्याम रसिया जी अपने जगह पे हैं, सब अपने अपने जगह पे, हम अपने जगह पे हैं।
राधे राधे श्याम रसिया जी तो कुछ अपना अलग ही जगह पकड़ लिए टेम्पो में।
हाँ वो तो वो उनकी सोच जहाँ है, जहाँ मतलब उनको नहीं आदमी पब्लिक चाहती है, पब्लिक नहीं प्यार करती है, वो तो पहले के प्यार करती थी, अब नहीं करती है।
अच्छा, ऐसा ऐसा नहीं लग रहा है कि दिन प्रतिदिन भोजपुरी गानों को मतलब कि लोग थोड़ा थोड़ा बहिष्कार करते जा रहे हैं, लेकिन लोग विवाद में पढ़ करके हाईलाइट होने के चक्कर में भोजपुरी और गंदा गाना गा दे रहे हैं।
वही वही तो वही तो है ना कि ऐसा नहीं करना चाहिए, किसी को बदनाम नहीं करना चाहिए। मैं मैं अगर गाता हूँ तो आप मेरे पास आओ, आप मेरे पास आओ, मेरा विरोध करो, मेरे को जो कहोगे वो करूँगा, लेकिन मैं किसी दूसरे को नहीं बोल सकता। लेकिन मैं ये कहूँगा किसी की माँ बहन बेटी और जातिवादी नहीं करना चाहिए, उससे सबसे हाथ नहीं करना चाहिए ना।
जा, जातिवाद नहीं करना चाहिए।
मैं करता हूँ, मैं कभी नहीं किया, मेरा गाना उठा के देख लीजिए कोई।
टुनटुन यादव जी तो पूरा बोलते हैं कि यादव ब्रांड है, जातिवाद तो खूब करते हैं।
वो तो देखिए मैं क्या बोला, मैं दूसरी छवि नहीं बता सकता ना, मैं अपनी बता सकता हूँ कि मैं खा, क्या खाता हूँ। मैं शाकाहारी हूँ, मांसाहारी हूँ या दोनों हूँ, मैं अपनी बता, मैं आपको उनकी लाइफ के बारे में मैं कुछ नहीं बोल सकता।
चलिए ठीक है, और आप हमारे साथ जुड़े इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और दर्शकों, ये वीडियो कैसा लगा और आपको इनका विचार कैसा लगा हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। और मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।